So hey guys, hello, welcome back to another live trading and learning video. So आज एक्सपायरी का दिन, देखिए थाउजेंड रुपीज़ का ऑलरेडी लॉस हो चुका है गाइज। सो देखते हैं अभी 45 क्वांटिटीज़ के साथ मैंने एक कॉल साइड में पोजीशन बना चुका हूँ, ठीक है। देखिए मोबाइल से एंट्री किया हूँ इसलिए मतलब यहाँ पर मैं अपडेट नहीं कर पाया एंड थोड़ा सा लेट रिकॉर्डिंग ऑन किया इसलिए, ठीक है। बट एनीवेज देखिए पहले मैं अपना व्यू समझा देता हूँ आपको। देखिए क्लियर कट, ज़्यादा कुछ समझाने की ये नहीं है नीड, क्योंकि देखने से ही पता लग रहा है। लेफ्ट हैंड साइड में देखिए एम पैटर्न बन चुका है, ठीक है, बैंक निफ्टी में। तो अगर एम पैटर्न बैंक निफ्टी में बन चुका है तो यार यहाँ पर क्या बनेगा, ठीक है, मार्केट को ऊपर जाना ही पड़ेगा, ठीक है। एम पैटर्न में जहाँ पर सब लोगों ने सेल किया है उनको डराने तो भी एटलीस्ट मार्केट जाएगा, तो हम लोग अपना प्रॉफिट जितना भी मिलता है हम लोग बुक कर लेंगे, ठीक है। अभी हज़ार रुपये का लॉस चल रहा है, देखते हैं। अभी यहाँ से एक नीचे से ट्रेंड लाइन जा रही है कॉल साइड में, तो देखिए अभी क्या होता है थर्सडे के दिन में मैं ऐसे स्ट्रेटेजीज क्यों यूज़ करता हूँ। देखिए कोई सपोर्ट पर अगर कॉल मिल रहा है, कोई सपोर्ट पर अगर आपको पुट मिल रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होते हैं वो सपोर्ट वर्क करने के। क्यों? क्योंकि ये होता है दिन ऑप्शन सेलर्स का। तो ऑप्शन सेलर्स क्या करते हैं अपना, मतलब अगर सपोर्ट पर उनको कुछ पुट मिल रहा है, कॉल मिल रहा है, जो किसी को सपोर्ट ऐसा दिखता नहीं है, बट अगर देखने जाए हम लोग कॉल को, कॉल के चार्ट पे, पुट के चार्ट पे तो दिख जाता है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। सो, मतलब मैं ऐसा सोचता हूँ कि अगर थर्सडे के दिन, एक्सपायरी के दिन कुछ भी अगर हम लोग को सपोर्ट पे मिले या रेजिस्टेंस पे मिले कॉल या पुट, तो वो 110% मेरे अकॉर्डिंग तो वर्क करता ही है। हाँ देखिए बहुत बार क्या होता है, अब आप लोग बोलोगे ये सपोर्ट क्यों नहीं वर्क किया, वो सपोर्ट क्यों नहीं वर्क किया। देखिए आपका लॉजिक भी क्लियर होना चाहिए। बैंक निफ्टी में आप किस हिसाब से मतलब प्लान कर रहे हो उस हिसाब से ही मतलब मार्केट भी आपको रिवॉर्ड देता है। बट देखिए अभी जिस हिसाब से मैं लिया हूँ ट्रेड, मुझे पता है एम पैटर्न बन चुका है ऊपर बैंक निफ्टी में एंड लो भी ब्रेकडाउन हो चुका है। तो लो ब्रेकडाउन हुआ है, एम पैटर्न बना है, तो यार यहाँ पर कौन आएगा? ऑब्वियसली सेलर्स आएंगे। सेलर्स जहाँ पर आएंगे उसी के अगेंस्ट में हम लोग को पोजीशन बनानी होती है। अगेंस्ट में पोजीशन बनाना मतलब it's a risky game, right. So अगर रिस्की गेम है तो यहाँ पर हम लोग क्या डिसाइड करेंगे कि एक परफेक्ट कॉल साइड एंट्री मिले तभी हम लोग एंट्री करेंगे। सो, यही मेरा व्यू था मॉर्निंग से कि मैं कॉल साइड देखूंगा देखूंगा, बट कुछ ट्रेड मुझे मिला नहीं। तो अभी जाकर 10 बजा है, तो 10 बजे के आसपास में हम लोगों ने ट्रेड की पोजीशन बनाई हुई है। अब जो भी होगा यार रिजल्ट देखेंगे हम लोग, प्रॉफिट होगा लॉस होगा जो भी होता है आप लोगों के सामने अपडेट कर दूंगा। अब देखिए निफ्टी के चार्ट में क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस। देखिए थोड़ा सा माउस का इशू है, मतलब कंप्यूटर भी अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, हैंग मार रहा है। यहाँ पर भी एम पैटर्न बनाया हुआ है, तो इसने अपना लो ब्रेकडाउन किया, एम पैटर्न बनाया एंड एक ग्रीन कैंडल बना दिया है। तो देखिए साथ ही साथ में हम लोग को प्रॉफिट भी शुरू हो चुका है।
अब जो भी होगा, और मार्केट इज सुप्रीम, मार्केट को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। लॉस होगा तो लॉस ले लेंगे, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट ले लेंगे। अभी क्या हुआ था, थाउजेंड रुपीज़ का लॉस चल रहा है मेरा, सो इसीलिए मैंने आज क्वांटिटी, सो यस अभी फेवर में तो जा रहा है मोमेंटम। जो भी होगा देखिए मैं मतलब अपडेट तो कर दूंगा आपको। हो सकता है कि यार आज थोड़ा सा मतलब नेट का इशू चल रहा है मेरा, देखिए कैंडल भी दिख नहीं रही है यार, मतलब थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट देखिए एट हंड्रेड रुपीज़ के प्रॉफिट में आ चुका है, मतलब लॉस कवर करके आ चुके हैं हम लोग प्रॉफिट में। बट, uh, यहाँ पर अब माउस भी काम नहीं कर रहा है एक्चुअली, ये धीरे क्यों चल रहा है भाई। ये देखिए माउस की हालत दिखाता हूँ आपको, देखिए भाई ये ऐसा हो गया है, मतलब चल भी नहीं रहा है। ठीक है चलिए देखते हैं अभी, मतलब जी हिसाब से भी देखते हैं, अभी यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने का ट्राई करता हूँ। चलो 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 भाई, क्या हो गया माउस को यार, ये वर्क नहीं कर रहा है माउस। आपके साथ भी होता है क्या? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा मुझे भी, मतलब ऐसे टेक्निकल ग्लिचेस आते हैं। देखिए मुझे तो ऐसा लग रहा है मार्केट यहाँ से <coughs> और जाना चाहिए, बट, uh, अब तो चल भाई, अब तो चलो माउस, चलो अब थोड़ा वर्क कर रहा है। अरे खींच खींच नीचे खींच, वो स्क्रॉल भी काम नहीं कर रहा है। ठीक है वेट करता हूँ, मोबाइल से लॉगिन करता हूँ, मोबाइल पर कुछ मिलेगा आ, तो मैं यही से बता दूंगा कि मैंने एग्जिट कर दिया हूँ करके। चलो थाउजेंड रुपीज़ का चल रहा है ना, चलने देते हैं। और अगर अच्छे से आ गया मोमेंटम तो ठीक है, या तो फिर अब रुक ही गए तो रुक जाते पूरा। हो सकता है मार्केट यहाँ से एक तो पूरा घूम कर नीचे आ जाए और हमारा लॉस ले ले। लॉस करेगा तो ज़्यादा में ज़्यादा कितना लॉस होगा, देखिए चौबीस सौ रुपये के आसपास में हमारा डेली रिस्क लिमिट रहता है, तो चौबीस सौ से तीन हज़ार रुपये के बीच में अगर मेरा लॉस होता है तो हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे, और प्रॉफिट भी होता है तो ढाई हज़ार से तीन हज़ार के बीच में अगर प्रॉफिट रहने रहता है तो और क्या होना। देखिए एक्सपायरी के दिन में होल्डिंग थोड़ा सा इशू है, मतलब अगर यहाँ से भी फिफ्थ ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ से भी एक सपोर्ट है और ऊपर से भी रेजिस्टेंस है। अब मतलब कुछ बता नहीं सकते इस पोजीशन में क्या होने वाला है, बट जो भी होगा देखेंगे, क्योंकि मार्केट में सस्टेन करेगा ये, लाइक ये मूव देना चाहिए अच्छा खासा, बट अगर नहीं देगा मार्केट मूव तो कुछ भी नहीं कर सकते। ठीक है हम लोग एक बार रिलोड कर लेता हूँ चार्ट को। ओ चलो यार, आप लोग लाइक नहीं करते, मतलब अच्छा नहीं लगता मुझे, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब का बटन दबाते चलिए, ठीक है। हम लोग 400 सब्सक्राइबर्स के बहुत पास में है, तो अगर आपने सोचा तो हो जाएंगे 400 सब्सक्राइबर भी, ठीक है। आ, सो चलने देते हैं इस ट्रेड को। चलो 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 भैया चलो, अब क्या करेंगे, देखिए ऊपर बेच नहीं पाए, ऊपर एटलीस्ट देखिए अगर मेरा वीडियो आप रोज़ देखते होगे तो मैं क्या करता हूँ, पहले एवरेजिंग के साथ में अपनी क्वांटिटीज़ एग्जिट करता हूँ। तो आज क्या हुआ, मैं एवरेजिंग की क्वांटिटीज़ एग्जिट कर ही नहीं पाया, या मतलब 50 पॉइंट्स अगर मेरे फेवर में जाने के बाद भी अगर मैं यहाँ से लॉस ले लूँगा तो मतलब अच्छा नहीं लगेगा पर्सनली मुझे। बट हिट करता टारगेट तो बहुत ही बढ़िया है, 232 तक के तो जाना चाहिए मार्केट ने यहाँ से। सो लेट्स सी, अगर 232 तक के चले गया तो मतलब समझ जाइए 100 पॉइंट्स प्लस प्लस का टारगेट बुक कर लेंगे हम लोग। अब देखते हैं, वेट करते हैं क्योंकि ऊपर बुक नहीं कर पाए। अब बैंक निफ्टी भी अपने एक रेजिस्टेंस के आसपास में, अगर बैंक निफ्टी रेजिस्टेंस के आसपास में तो मतलब it's a sign like we have to book our profit loss. But मेरी उम्मीद तो है कि 42,809 तक के भी जाना चाहिए मार्केट ने। <coughs> मतलब आज का देखिए 51 पॉइंट्स के आसपास। सो देखिए पूरा लॉस में आ चुके हैं हम लोग, 1500 रुपये के आसपास में हमारा लॉस दिखा रहा है। हालांकि हम लोगों ने 51 रुपीज़ का प्रॉफिट तो देख चुके थे। अब यहाँ पर मैंने बुक नहीं किया, वो मतलब मेरा ओवर कॉन्फिडेंस था। मुझे जो लगा था कि मैं अपना सब कुछ कवर करके आज बहुत बड़ा प्रॉफिट भी ले सकता हूँ, बट नहीं हुआ। ठीक है, यहाँ से घूम सकता है और भी, क्यों? क्योंकि मार्केट ने फिर से एक एम पैटर्न बना दिया है। देखिए आप बैंक निफ्टी को देखिए, एक एम पैटर्न दिख रहा है आपको। देखिए पहला ये M pattern, first M pattern ये वाला है, ठीक है। अब पहले इसको भी डिलीट करता हूँ। हाँ, अब मार्केट में यहाँ से तो रिवर्सल आना चाहिए निफ्टी में भी। अब लेट्स सी यार, देखते हैं। अब ये ट्रेंड लाइन थी हमारी, मैंने जो स्ट्रेटेजी बताया आपको कि ट्रेंड लाइन पर आप उठाइए कॉल को या पुट को एक्सपायरी के दिन में। मतलब आपको देखिए आपकी कोई स्ट्रेटेजी होगी, समझ लीजिए फॉर एग्जांपल आप इनसाइड कैंडल पर ट्रेड करते हो, तो इनसाइड कैंडल पर ट्रेड करते करते आप लोग ऐसा करिए कि कॉल का चार्ट या पुट के चार्ट पर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस को ड्रॉ करके देखिए, एंड अगर आपको अच्छा मिलता है रिस्क रिवॉर्ड तो बढ़िया है यार, आपको टारगेट मिल जाएगा। आज का दिन खराब है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग मतलब लॉस में रहेंगे।
ओवरऑल हम लोग लॉस आज ले सकते हैं, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है। देखिए कंप्यूटर नहीं चल रहा है, नेट कनेक्शन नहीं चल रहा है, तो ऐसे दिन, और आज एक्सपायरी भी है। मैं डेली आप लोगों के साथ में मतलब रॉ रॉ क्लिप शेयर करता हूँ यार। देखिए मेरे इमोशंस से ही आप लोगों को सीखना है। एंड ये जो चैनल पर मैं वीडियो डालता हूँ ये किस लिए डालता हूँ, ताकि आप लोग कुछ समझिए। देखिए 50 पॉइंट्स का प्रॉफिट आज हम लोगों ने अगर मिस किया है, मतलब अभी नहीं पता प्रॉफिट होता है या लॉस, आई होप ना हो लॉस, बट अगर हम लोग सो क्या कर सकता हूँ, मतलब अच्छा नहीं लग रहा है यार पर्सनली मुझे। एक्सपायरी के दिन में देखिए मेरे फेवर में जब मार्केट गया था तब मैंने मार्केट की रिस्पेक्ट नहीं किया, लॉस ले लिया, बट क्या कर सकते। देखिए अब मोर ओवर ये जो वीडियो आज का है इससे मतलब आप लोग ये मत समझिए कि आ, मेरी स्ट्रेटजी वर्क करी या नहीं करी, बट आप लोग देखिए टेक्निकल इश्यूज आपके साथ भी हो सकते हैं। मेरा माउस नहीं चला, मेरा इंटरनेट नहीं चला, आ, मेरे कुछ इश्यूज थे, मुझे ऐसा लग रहा था मार्केट बड़ा टारगेट भी दे सकता है, तो मैं रुक रुक गया, मैं अपनी क्वांटिटीज़ एग्जिट नहीं कर पाया। देखिए आधी क्वांटिटीज़ तो मेरे हिसाब से 50 पॉइंट्स पर मुझे बुक कर लेनी चाहिए थी, जो कि मैं नहीं कर पाया क्योंकि मोबाइल पर भी लॉगिन हो, हुआ नहीं था, मेरा नेट इशू था, माउस वर्क नहीं कर रहे थे, कंप्यूटर हैंग कर रहे थे, तो अब कुछ कर नहीं सकते। ठीक है, यहाँ पर मैं एग्जिट करने का प्लान करता हूँ, अभी ऑर्डर कैंसिल कर दिया, यहाँ पर मैं एग्जिट, क्योंकि यहाँ पर मतलब माइंड ही ख़राब हो चुका है। हज़ार रुपये का लॉस रहा तो रहा, चलो कॉस्ट टू कॉस्ट हम लोग एग्जिट कर देते हैं, लेट्स गो, कोई नहीं, अब जो है वो है। यहाँ पर मेरा लॉस बुक हुआ तो हो गया। अब यार आप लोग मतलब मुझे आज तो डीमोटिवेट फील हो रहा है, तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, एंड एटलीस्ट कमेंट सेक्शन में एक थम्स अप भी आपने दे दिया तो मुझे मतलब पर्सनली बहुत अच्छा लगेगा। बट अब क्या करूँ मैं, मतलब पुट साइड में फिफ्टीन फोर्टी सिक्सटी क्वान्टिटीज़ अगर मैं पंच करता हूँ ऑर्डर, देखिए पुट साइड भी जाने का मन नहीं कर रहा है। यहाँ पर पता तो है पुट साइड जा सकता है मार्केट, बट चार्ट पर कन्विक्शन नहीं दिख रहा है मुझे, तो एंड ही कर दूंगा यहाँ पर। अब नहीं लेता ट्रेड, नहीं लेता, जाने दो। आ, कुछ और एक बार पोजीशन देखता हूँ। यहाँ पर सिक्सटी क्वान्टिटीज़, फोर्टी फाइव क्वान्टिटीज़, चलो कोई कुछ नहीं है मार्केट में, साइडवेज ही है। अब मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही। आई होप आपने प्रॉफिट किया होगा। तब तक के लिए।